नमस्कार, तन्वीज क्रेशन में आज सभी का स्वाधत है, आज हम बनाएंगे पान का शेक, और पान वैसे तो बहुत शुद्ध होता है पान का पत्ता, और पूजा और हवन में भी यूज होता है, लेकिन पान के कुछ फायते मैं आपको बता रही हूँ, कि पान अगर सुभा सुभा खाली पेट खाया जाए, एक पत्ता चबा लिया जाए, तो कैल्शयम की कभी बखुरा करता है, पान के पत्ते में विटमिन C, आइरन, कैल्शयम, प्रोटीन, सभी तत्म मौजूद होते हैं, ऐसी दिटी को खतम करता है, और पान के पत्ते को पत्ते को पीस कर, माती पर लगाए, सरदर ठीक होता है, मूह के चाली होने पर पान का पत्त चबाए, अब हम बनाना शुरू करते हैं, पान का शेक, इसके लिए हमें चाहिए, चार पान के पत्ते, एक गलास फुल क्रीम दूद, दो इस्पोप वनीला आइस क्रीम, एक बड चमच, सौफ, दो इलाइची, दो लॉंग, एक छोटा चमच, रोज वाटर, और सजानी के लिए, लाल चैरी, कटें ड्राइफ रोट्स, एक पान की पत्ते को मैं सजानी के लिए रखूंगी, और तीन पान की पत्ते, गोल घुमाके, और इन्हें किचिन सिजर से काट पान की पत्ते काट लिए हैं, अब इन पत्तों को मिक्सी के जहार में डालेंगे, दूट डालेंगे, चीनी डालेंगे, गुलाब जल, सौफ, लॉंग, इलाइची, गुलकन, वनिला आइस्क्रीम थोड़ी डालेंगे, और थोड़ी हम सजाने के लिए रख लेंगे, आप ठकर लगाकर, इसको मिक्सी में ब्लेंड करेंगे, अब इसमें हम आइस्क्रीम डालेंगे, और फिर से एक बार चलाएंगे, अब यह हमारा पांचेट बनकर तयार है, अब इसे हम चानेंगे, अब सबसे पहले बनीला आइस्क्रीम ग्लास में डालेंगे, ड्राइ फ्रूट्स डालेंगे, और पान का शेक डालेंगे, आप चाहें तो बीच बीच में भी वनीला आइस्क्रीम के स्कूप डाल सकते हैं, लेकिन मैं इसे सिंपल भर रही हूँ, और उपर से हम इसे डेकॉरेट कर देंगे, अब सबसे आखेर में वनीला एस्क्रीम डालेंगे, साथ ही ड्राइ फ्रूट्स डालेंगे, कटे पान के पत्ते डालेंगे, छेरी लगाएंगे, पान का शेक बनकर तयार है, थंडे थंडे पान शेक का मजालें, भनडेवाद, झाल